जैसे खानों में खान किंग खान है, वैसे ही बंदरों में बंदर अपना किंग Kong है। I know I know bad joke, but भाई मैंने देखी Godzilla x Kong the new empire movie Hindi में थ्री में, वो भी अपने पूरे फैमिली के साथ। तो कैसे है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Monsterverse अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो तो ये मूवी Monsterverse फ्रेंचाइजी की पांचवी फिल्म है, बट Godzilla फ्रेंचाइजी की थर्टी एट्थ फिल्म है। एंड ये मूवी एक प्रॉपर सीक्वल भी है दो हज़ार इक्कीस में आए Godzilla वर्सेस Kong का। तो भाई इस मूवी को देखने के लिए पिछली मूवी देखनी जरूरी भी है, but at the same time अगर आपने कुछ भी फॉलो नहीं किया और just for the entertainment and देखने के लिए देख रहे हो, अच्छा टाइम पास करना है, कोई आगा पीछा पता नहीं है, फिर भी आप ये मूवी देख सकते हो जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट। अब बात अगर इसकी स्टोरी की करें तो पिछले पार्ट में जहां Kong एक नई दुनिया में चला गया था जिसे हॉलो अर्थ भी कहा जाता है, तो वहां उसके सामने आता है एक चैलेंज उसी के स्पीसीज से, जिसे लड़ना बहुत जरूरी है, लेकिन वो अकेले उससे नहीं लड़ सकता क्योंकि एक ट्विस्ट भी है। इसीलिए Godzilla भी Kong के साथ मैदान में उतरेगा और जो कुछ भी होगा उसमें इंसान भी इन्वॉल्व होंगे। एक्चुअली इंसान तो अपनी दुनिया को बचाने के लिए Kong को एक मैकेनिकल हाथ भी दे देते हैं, जो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा। But at the same time यार हमको देखने हैं मॉन्स्टर्स भाई, मॉन्स्टर्स। क्या तुम बीच बीच में इंसान को घुसा रहे हो भाई साहब? ऊपर से जो दुश्मन है, यानी कि जो थ्रेट है, स्कार किंग, जिससे लड़ना है, वो फर्स्ट हाफ हो जाने के बाद भी नहीं आया भाई। फर्स्ट हाफ भी छोड़ो, सेकंड हाफ के भी सेकंड हाफ में आता है वो। It just like cameo भाई। बट अगेन हॉलो अर्थ के कॉन्सेप्ट को जिस तरीके से एक्सप्लोर किया गया है, अलग अलग क्रीचर्स, स्पेक्टेकुलर विजुअल्स, ये सब देखने के बाद ना आपके आंखों को सुकून जरूर मिलेगा। अब क्योंकि मैंने ये मूवी हिंदी में देखी है तो भाई देखो इसमें कुछ एक डायलॉग्स फनी जरूर है, बट हिंदी में थोड़ा क्रिंज हो गया भाई। एक कैरेक्टर जिंदगी एक सफर है सुहाना गा रहा है, नेक्स्ट बंदा बोल रहा है यहाँ फटी पड़ी है सबकी और तुझे किशोर कुमार का गाना गाना है। एक और डायलॉग है टूथपेस्ट में वो नमक वाला। एक जगह तो शक्तिमान के तमराज किलविश का भी रेफरेंस दिया गया है। I mean okay, comedy के लिए ठीक भी है, पर ये क्या ही क्रिएटिविटी थी भाई। मुझे भी एक पॉइंट में लगने लगा कि यार इंग्लिश में ही देखता तो ज्यादा मजा आता। एनीवेज देखो पूरे फिल्म्स में फाइट्स वगैरह बहुत अच्छी है, जो इस Monsterverse की फिल्मों का एक्चुअली सेलिंग पॉइंट भी है। लेकिन जिस तरह से ट्रेलर में एक नया थ्रेट बोल के हमारा काटा गया है ना, सच बोल रहा हूं, वो नया थ्रेट पूरे फिल्म में दस से पंद्रह मिनट के लिए ही था। बाकी बस वही पुराना Kong एंड Godzilla. एंड हाँ, वो Godzilla पिंक क्यों है उसका आंसर भी आपको मूवी में मिल जाएगा। मुझे लास्ट लास्ट में लगा कि यार बहुत हड़बड़ी में मूवी को खत्म कर दिया गया है, जिससे लास्ट में एंड पर्टिकुलरली क्लाइमैक्स में ये बहुत रस्ट आउट फील होने लगती है। I mean धबा धबा ऐसे सीन्स निकल जा रहे हैं, फाइट्स के बीच में फाइट्स चल रही है, बट इन सब में नाम कमा जाता है छोटू Kong.
क्यों बोल रहा हूं ये आप मूवी में देख सकते हो। मूवी फैमिली फ्रेंडली है एंड अगर आपको किंग Kong Godzilla की मूवीज देखना पसंद है तो इसमें हॉलो अर्थ की दुनिया को छोड़ के और कुछ भी नया देखने को नहीं मिलेगा। Overall movie is a good watch. मेरी तरफ से इस मूवी को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।